Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज हम करेंगे डेली करंट अफेयर्स जो होने वाले हैं 9 जुलाई के कुछ इंपॉर्टेंट MCQ। So last तक वीडियो जरूर देखिएगा एंड ये भी बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। एंड कोई भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा क्योंकि जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं सब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Name the web portal launched by the Maharashtra government to provide employment opportunities to unemployed local residents of the state. So हमें बताना है कि वेब पोर्टल का नेम जो कि लॉन्च किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, जिसे वो प्रोवाइड करेंगे employment opportunities to unemployed local residents of the state. So हमें उस वेब पोर्टल का नेम बताना है जो कि लॉन्च किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। सो क्या है name? That is Mahajob is the name of the web portal launched by the Maharashtra government to provide employment opportunities to unemployed local residents of the state. अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो CM कौन है? Uddhav Thackeray and governor is Bhagat Singh Koshyari. और इससे पहले इन्होंने क्या क्या लॉन्च किया है? महाकवच ऐप लॉन्च की थी, संयम पोर्टल जो कि डेवलप किया था पुणे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने, और एक लॉन्च किया था मी अन्नपूर्णा, ये किया था फार्मर्स के लिए। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The Bhavishya Saving Account has been launched by which bank for the minor children between the age of 10 to 18 years? So हमें बताना कि भविष्य सेविंग अकाउंट जो है वो लॉन्च किया है कौन से बैंक ने। सो हमें उस बैंक का नेम बताना है जिसके लिए मतलब जिसने ये लॉन्च किया है for the minor children. So ये चिल्ड्रन के लिए लॉन्च किया गया है जिनकी एज है 10 से लेकर 18 के बीच में। सो उनके लिए बेसिकली लॉन्च किया है भविष्य सेविंग अकाउंट। ठीक है, सो हमें उस बैंक का नेम बताना है जिसने ये लॉन्च किया है। सो वो कौन सा बैंक है? That is Fino Payment Bank Limited ने ये लॉन्च किया है। Bhavishya saving account has been launch by Fino Payment Bank Limited for the minor children between the age of 10 to 18 years. Tamil Nadu G Akash had received the Grandmaster title by the World Sport Governing Body FIDE. He is a dash Grandmaster of India. So Tamil Nadu के हैं जी आकाश जिन्होंने रिसीव किया है ग्रैंड मास्टर टाइटल, और किसने दिया है ये? By the World Sport Governing Body FIDE ने। ठीक है, सो ये हमें बताना है कि ग्रैंड मास्टर ऑफ इंडिया ये जो बने हैं ये कौन से नंबर के ग्रैंड मास्टर ऑफ इंडिया बने हैं। सो कौन से नंबर के हैं? That is 66। So he is the 66th grand master of India और ये बिलोंग करते हैं तमिलनाडु से। अगर तमिलनाडु की बात करें तो CM is Edappadi K Palaniswami, governor is Banwarilal Purohit and capital is Chennai. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
Which of the following state has received rupees 326.20 crore funds from central government for fiscal year 21 under Jal Jeevan Mission to provide tap connection to all rural household by 2022? So हमें बताना है कि कौन सी स्टेट ने रिसीव किया है 326.20 करोड़ फंड सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से फिस्कल ईयर 21 के लिए अंडर जल जीवन मिशन, जिसे वो प्रोवाइड करेंगे tap connection to all the rural household 2022 तक। ठीक है, सो वो कौन सी स्टेट है जिसने ये रिसीव किया है? That is Himachal Pradesh है जिसने ये रिसीव किया है जल जीवन मिशन के लिए, जिसे वो प्रोवाइड करेंगे tap connection to all rural household by 2022। अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो सीएम कौन है? Jairam Thakur, governor is Bandaru Dattatreya. और इन्होंने क्या क्या लॉन्च किया? ई संजीवनी ओपीडी लॉन्च किया है, जिसे वो प्रोवाइड करेंगे consultation, medical consultation to all the sick people. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Who among the following has been named as Instagram highest paid celebrity? So किसका नेम लिया गया है Instagram highest paid celebrity के अंदर? सो कौन है वो? That is Dwayne Johnson का नेम लिया गया है as the Instagram highest paid celebrity. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Who has been appointed as a new group CEO of UKIBC? So किसको बनाया गया है new group CEO of UKIBC का? सो कौन बने हैं new CEO? That is Jayant Krishna को बनाया गया है, अपॉइंट किया गया है as a new group of CEO of UKIBC का। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। NSDC has partnered with which country to train over 1 lakh youth in India by next year? So NSDC ने किसके साथ पार्टनरशिप की है, मतलब वो कौन सी कंपनी है जिसके साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है जिसे वो ट्रेन करेंगे over 1 lakh youth in India by next year, जिसे वो ट्रेन करेंगे 1 लाख यूथ को इंडिया के बाय नेक्स्ट ईयर। ठीक है, सो वो कौन सी कंपनी है जिसके साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है? That is Microsoft वो कंपनी है जिसके साथ NSDC ने पार्टनरशिप की है to train over 1 lakh youth in India by next year. Ola has partnered with which of the following to enhance its digital payment experience? So हमें बताना है कि ओला ने किसके साथ पार्टनरशिप की है जिसे वो एनहेंस करेगा डिजिटल पेमेंट एक्सपीरियंस। सो कौन सी कंपनी है जिसके साथ पार्टनरशिप की है ओला ने? That is PhonePe वो कंपनी है जिसके साथ ओला ने पार्टनरशिप की है to enhance its digital payment experience. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Maruti Suzuki has partnered with which bank to offer retail financing scheme to customers with low EMI to help them overcome the liquidity stress due to COVID-19? तो हमें बताना है कि मारुति सुजुकी ने किसके साथ पार्टनरशिप की है, मतलब वो कौन सा बैंक है जिसके साथ पार्टनरशिप की है जिसे वो ऑफर करेगा रिटेल फाइनेंसिंग स्कीम कस्टमर्स को विद लो EMI और हेल्प करेगा ओवरकम करने में liquidity stress due to COVID-19। So वो कौन सी बैंक है जिसके साथ पार्टनरशिप की है मारुति सुजुकी ने?
That is ICICI वो बैंक है जिसके साथ मारुति सुजुकी ने पार्टनरशिप की है, जिससे वो क्या करेगा, ऑफर करेगा retail financing scheme to customer with low EMI to help them overcome the liquidity stress due to COVID-19। अगर ICICI bank की बात करें, हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई इसका हेडक्वार्टर है और इसके जो चेयरमैन हैं that is Girish Chaturvedi. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following board had reduced the syllabus up to 30% for class 9 to 12 to make up for the academic loss during COVID-19 lockdown? So हमें बताना है कि कौन से बोर्ड ने रिड्यूस कर दिया है सिलेबस 30% 9 से लेकर 12th class तक का, जिससे वो क्या करेंगे, एकेडमिक लॉस जो हुआ है लॉकडाउन के ड्यूरिंग, मतलब उसे कवर कर सकें। सो वो कौन सा बोर्ड है जिसने ये रिड्यूस किया है syllabus? That is CBSE। So CBSE वो बोर्ड है जिसने ये रिड्यूस किया है सिलेबस 30% फॉर क्लास 9 से लेकर 12 तक to make up for the academic loss during COVID-19 lockdown. अगर CBSE की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और इसके चेयरमैन है मनोज आहूजा। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which state government has launched the self scan app to scan documents? So हमें स्टेट गवर्नमेंट का नेम बताना है जिसने ये लॉन्च किया है सेल्फ स्कैन ऐप, जिससे वो स्कैन करेंगे डॉक्यूमेंट्स। सो वो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है? That is West Bengal वो स्टेट है जिसने ये लॉन्च किया है self scan app to scan documents. अगर हम वेस्ट बंगाल की बात करें, सीएम कौन है? ममता बनर्जी और गवर्नर है जगदीप धनखड़। और उन्होंने इससे पहले क्या लॉन्च किया? एग्जिट ऐप लॉन्च की है वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट ने। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। India Coast Guard and Coast Guard of which country had recently signed an MOU to boost maritime relations? So हमें बताना है कि इंडिया कोस्ट गार्ड एंड कौन सी कंट्री के कोस्ट गार्ड ने रिसेंटली साइन किया है MOU जिसे वो बूस्ट करेंगे मैरीटाइम रिलेशंस। तो वो कौन सी कंट्री है? That is Indonesia वो कंट्री है जिसके साथ इंडिया कोस्ट गार्ड ने रिसेंटली साइन किया है MOU to boost maritime relation. अगर हम इंडोनेशिया की कैपिटल करेंसी की बात करें so Jakarta is the capital and currency is rupiah. Malaysia is Kuala Lumpur, currency is ringgit. Thailand is Bangkok, currency is baht. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Who is the acting chairperson of the National Company Law Appellate Tribunal? So कौन बने हैं acting chairperson of the National Company Law Appellate Tribunal के? सो कौन बने हैं? That is Bansi Lal Bhatt को बनाया गया है is the acting chairperson of the National Company Law Appellate Tribunal का। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which butterfly has been named as the India's largest butterfly? So हमें बटरफ्लाई का नेम बताना है जो कि लार्जेस्ट इंडिया की बटरफ्लाई है। तो क्या नेम है उसका? That is golden bird wing has been named as the India's largest butterfly. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
Which bank has entered into an agreement with Star Health and Allied Insurance to provide health insurance product to its customer? So हमें बताना है बैंक का नेम जिसने एग्रीमेंट किया है Star Health and Allied Insurance के साथ, जिसे वो प्रोवाइड करेगा health insurance product to its customer. तो वो कौन सा बैंक है? That is Karur Vysya bank है, जिन्होंने एंटर किया है into agreement with Star Health and Allied Insurance to provide health insurance product to its customer. So आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि करूर वैश्य बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which state government has decided to upgrade Dehing Patkai Wildlife Sanctuary into a national park? So कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो अपग्रेड करेंगे देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क में? सो वो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है? That is Assam वो स्टेट गवर्नमेंट है जिसने ये डिसाइड किया है अपग्रेड करने का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क में। अगर हम असम की बात करें, सीएम कौन है? CM is Sarbananda Sonowal, governor is Jagdish Mukhi. और उन्होंने इससे पहले क्या क्या लॉन्च किया? धनवंतरी स्कीम लॉन्च की थी, और क्या अरुंधति स्कीम लॉन्च की थी, अभिनंदन स्कीम लॉन्च की थी। और यहाँ पे 1300 पिग्स की डेथ हो गई थी because of swine flu. ठीक है, और एक इन्होंने ऐप भी निकाली थी, कोवास ऐप फॉर कोविड-19। सो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। What is the rank of India in the Global Real Estate Transparency Index 2020 released by JLL? So हमें रैंक बतानी है इंडिया की in the Global Real Estate Transparency Index 2020 जो कि रिलीज की है JLL ने। सो क्या है इंडिया की रैंक? That is 34th है इंडिया की rank in the Global Real Estate Transparency Index 2020 and release की है JLL ने। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो ये आज के लिए क्वेश्चन है, सभी का आंसर कमेंट बॉक्स में देना होगा। अगर कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर सेशन अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। So thank you guys.
And press the bell icon. Never miss an update.